Hello friends, welcome back to my channel Iqra health tips. सेहतमंद बने रहने के लिए हमें कई प्रकार के खाद्य पदार्थों का सेवन नियमित रूप से भी करना चाहिए। खाने के बाद हमें अक्सर किसी मीठे पदार्थ को खाने की सलाह दी जाती है ताकि पाचन क्रिया में आसानी हो। इस खाद्य पदार्थों में गुड़ का भी नाम शामिल है, जो आमतौर पर सभी घरों में बड़ी आसानी से मिल जाता है। विभिन्न प्रकार के पकवानों को बनाने में गुड़ का इस्तेमाल किया जाता है। इसका अलग-अलग रूप से सेवन करें तो यह हमारी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इस वीडियो में आपको गुड़ का सेवन करने से होने वाले विशेष फ़ायदों के बारे में बताया जाएगा, ताकि आप भी अपनी दिनचर्या में इसको शामिल करके सेहतमंद बने रहें। वज़न घटाने के लिए मुख्य रूप से गुड़ के पानी का सेवन करने की सलाह दी जाती है। कई मशहूर डाइटिशियन भी सुझाव देते हैं कि जिन लोगों को मोटापे की समस्या है, उन्हें नियमित रूप से गुड़ के पानी का सेवन करना चाहिए। इससे वज़न को कम करने में प्रभावी रूप से असर दिखाई पड़ने लगता है। पाचन क्रिया को अगर थोड़ी भी समस्या का सामना करना पड़ता है तो इसमें कई प्रकार की बीमारियों की चपेट में ला सकता है। एक अध्ययन के अनुसार इसमें फाइबर की अच्छी मात्रा पाई जाती है। फाइबर एक ऐसा पोषक तत्व है जो मुख्य रूप से पाचन क्रिया को सुचारू रूप से चलाए रखने के लिए शरीर के लिए बहुत आवश्यक होता है। गुड़ के ज़रिए इस पोषक तत्व की पूर्ति करने के पाचन क्रिया को मेंटेन रखा जा सकता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाकर आप कई प्रकार की संक्रामक बीमारियों और कुछ जानलेवा बीमारियों के खतरे से भी बचे रह सकते हैं। एक वैज्ञानिक अध्ययन के अनुसार गुड़ में मौजूद जिंक और विटामिन सी की मात्रा रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाने के लिए प्रभावी रूप से मददगार साबित होती है। इसलिए जिन लोगों की इम्यूनिटी कमज़ोर है, वह गुड़ का सेवन कर सकते हैं। हाई ब्लड प्रेशर की समस्या से हर साल पूरी दुनिया में लाखों लोगों की मौत होती है। इसे हाइपरटेंशन के नाम से भी जाना जाता है।
जबकि गुड़ में मौजूद पोटेशियम की मात्रा आपको हाइपरटेंशन की समस्या से बचा सकती है। इतना ही नहीं, गुड़ में मौजूद पोटेशियम की मात्रा आपके ब्लड प्रेशर को संतुलित बनाए रखने के साथ साथ स्ट्रोक, ऑस्टियोपोरोसिस और किडनी स्टोन की समस्या से भी शरीर को सुरक्षा प्रदान करती है। लीवर की क्लीनिंग कराना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो यहाँ अल्सर और इन्फेक्शन की समस्या हो सकती है। लीवर में अगर लंबे समय तक संक्रमण बना रहता है तो यह कैंसर का रूप ले सकता है। जबकि गुड़ में मौजूद डिटॉक्सिक गुण टॉक्सिक पदार्थों को लीवर से बाहर निकालने का कार्य कर सकता है। इसके लिए आप चाहे तो गुड़ को गर्म पानी में उबाल कर भी इसका सेवन कर सकते हैं। गुड़ अच्छी त्वचा के लिए भी ज़रूरी है। त्वचा की देखभाल करने के लिए आप अपने आहार में गुड़ को शामिल कर सकते हैं। गुड़ असल में ब्लड प्यूरिफाई करने में मदद करता है। यह त्वचा को साफ रखने में अहम भूमिका निभाता है। गुड़ शरीर से हानिकारक टॉक्सिन बाहर निकालने में मदद करता है। इससे आपकी त्वचा साफ और स्वस्थ बनी रहती है। रोज़ाना गुड़ खाने से मुहासों से छुटकारा मिल जाता है और चेहरा ग्लो करने लगता है। एनीमिया की शिकायत होंगी दूर। गुड़ में आयरन की मात्रा काफ़ी होती है। हीमोग्लोबिन को बढ़ाने के लिए आप गुड़ को अपने आहार में शामिल कर सकते हैं। एनीमिया के मरीजों के लिए तो गुड़ अमृत के समान है। चलिए जानते हैं गुड़ खाने के नुकसान क्या है। गुड़ खाने के फायदे के साथ साथ आपको इससे होने वाले संभवित नुकसान के बारे में भी बताया जा रहा है ताकि आप अपनी सेहत का खास ख्याल रख सकें। अधिक मात्रा में किसी भी खाद्य पदार्थ का सेवन करना नुकसानदायक होता है और गुड़ के साथ भी यही बात लागू होती है। अधिक मात्रा में यदि आप गुड़ का सेवन करते हैं तो यह शुगर, मोटापा और टाइप टू डायबिटीज़ का खतरा भी।